नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों बोरेक्स, जिसे हम सुहागा के नाम से भी जानते हैं। यह हमारे शरीर में कहां-कहां असर करती है, किन-किन कंडीशनों में हम इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, किस पोटेंसी में हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, क्या हमें 30 पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए, क्या हमें 200 पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए और 1 एम पोटेंसी हमें कब यूज़ करनी चाहिए, क्या क्या इसके एग्रावेशन होते हैं, क्या इसके एमुलरेशन होते हैं, किस मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। और दोस्तों बताऊंगा मैं आपको बेल मार्क की नोट सिम्टम। यदि बेल मार्क की नोट सिम्टम मैच कर रहा है तो whatever the disease, disease कोई भी हो, आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें, मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए दोस्तों देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि सभी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके और हेल्थ से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो सके। तो चलिए दोस्तों बात करेंगे बोरेक्स की मेडिसिन के बारे में। दोस्तों इसे हम सुहागा के नाम से भी जानते हैं। यह बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। यदि हम बात करें इसके बेल मार्क की नोट सिम्टम की, इसमें क्या होता है दोस्तों, वेयरिंग डाउन सेंसेशन। इसमें पेशेंट्स को इस तरह से फील होता है कि वह ऊंचाई से नीचे की ओर गिर रहा है, इस तरह से गिरने का डर उसे महसूस होता है। इस कंडीशन में पेशेंट्स को डिसीज़ कोई भी हो, पेशेंट्स को हमें बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। थोड़ा सा आपको अजीब लग रहा होगी ये डॉक्टर साहब क्या बता रहे हैं, कुछ अजीब सा लक्षण बता रहे हैं। पेशेंट को ऐसा लगता है कि ऊंचाई से नीचे गिरने का डर, ऊपर से जब जैसे नीचे उतरते हैं तो उसे उन्हें ऐसा लगता है कि मैं नीचे गिर जाऊंगा। इस तरह से उन्हें डर महसूस होता है, मन में डर बना होता है। जो बोरेक्स का पेशेंट हो रहा है उस है उसे यह महसूस होता है कि डॉक्टर साहब क्या बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं, कि उन्हें ऐसा डर लगता है कि नीचे गिर रहे हैं। तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को बोरेक्स, बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट वेलमार्क की नोट सिम्टम मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, इसका जो बेबी होता है, इसका जो बच्चा होता है बोरेक्स मेडिसिन का, वह रात में सोते सोते अचानक से चौंक कर उठता है। आप भी सो रहे हैं, आपके साथ बच्चा सो रहा है, अचानक से सो रहा है, सो रहा है, अचानक से चौंक कर उठेगा और रोने लगेगा, मम्मी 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 करके। तो उस कंडीशन में पेशेंट को हमें बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है दोस्तों, बोरेक्स की चाहे लेडीज़ हो, चाहे जेंट्स हो, चाहे बच्चा हो, ये जो हमारी नोज़ है, आप देख रहे हैं इस तरह की सामने की जो नोज़ होती है वह पूरी तरह की रेड होती है। यदि कोई भी एक डॉक्टर यदि अच्छा प्रैक्टिशनर है, मेडिसिन की जानकारी उसे अच्छी तरह से होती है, तो वह पेशेंट्स को देखकर बता देता है कि इस तरह के लक्षण हमें देखने को मिल रहे हैं, तो पेशेंट्स को बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता है, पल्सेटिला, मक्सोल देख के ही बता देता है कि पेशेंट्स को किस मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। दो चार लक्षण पूछेगा, बाकी मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर देगा। तो ये जो नोज़ होती है बोरेक्स मेडिसिन की पूरी तरह से लाल होती है, चाहे लेडीज़ हो चाहे बेबी हो, उस कंडीशन में पेशेंट्स को हमें बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। इसमें जो होता है नेक्स्ट लक्षण, पेशेंट्स को ये जो आप देख रहे हैं हमारे होंठों में, बहुत से लोगों को यदि हम हिंदी में बोले तो आना, ये जो हमारे लिप्स है इसमें क्रैक जैसे आ जाते हैं। बहुत से लोग बोलते हैं इसे फीवर का आना, मुंह का आना, इस तरह के लक्षण हमें पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं। तो पेशेंट्स को बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। दोस्तों इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है, पेशेंट जब भी सोता है, जब भी बच्चा सोता है तो वह चीख कर उठ जाता है और बोलता है कि मुझे यूरिन पास करने जाना है। जब भी बच्चे को पेशाब लगती है तो वह चौंक कर उठता है और यूरिन पास करने जाता है, या इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है। दोस्तों यह फीवर के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि बच्चे को फीवर आ जाता है तो ये नोज़ होती है वह पूरी तरह से रेड हो जाती है और बच्चा चौंक कर उठ जाता है, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। उस कंडीशन में बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट बेलमार्क की नोट सिम्टम इसमें हमें देखने को मिलता है दोस्तों अल्सर। छाले के केस में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी अल्सर का नाम आता है, मुंह में छाले आते हैं, तो दो मेडिसिन के साथ इसकी कंपैरिजन किया जाता है। पहले नंबर पे आता है बोरेक्स और दूसरे नंबर पे आता है दोस्तों मक्सोल। इसका दोनों मेडिसिन आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं, पर थर्टी पोटेंसी में आपको यूज़ करनी है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। इसके जो छाले होते हैं छोटे होते हैं और बड़े छाले जो होते हैं वो थोड़े से अलग होते हैं। छोटे छाले होते हैं गोल से हो जाते हैं, बारीक बारीक से हो जाते हैं, और जो हमारी जीभ होती है यहाँ पे पूरे सफ़ेद कलर के दाने दाने से जैसे हमको दिखते हैं, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। Bellmark keynote symptom of this borax बहुत ही अच्छा काम करती है। मक्सॉल के जो छाले होते हैं बड़े होते हैं और जीभ सफ़ेद नहीं होती, बड़े छाले हो जाएंगे आसपास, जीभ के आसपास हो जाएंगे, पर जीभ की जो कोटेट है ये वाली वो सफ़ेद नहीं होती, तो उस कंडीशन में पेशेंट को मक्सोल मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। पर आप मक्सोल थर्टी पोटेंसी में दोनों मेडिसिन मिला के दे दे, छाले पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ हमारे कान में, एयर में बहुत ही अच्छा काम करती है। जब इससे पस डिस्चार्ज होता है, पस का कलर सफ़ेद कलर का होता है, तो दो मेडिसिन साथ में देनी है आपको, मक्सॉल और बोरेक्स, दोनों मेडिसिन मिला के देंगे तो पेशेंट्स को जो तकलीफ़ है ईयर डिस्चार्ज की, वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। बहुत ही अच्छे लक्षण, बहुत ही अच्छे लक्षण हमें देखने को मिला है। यह इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों इसके बाद यह फीमेल्स में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है, पेशेंट्स को जो डिस्चार्ज होता है लिकोरिया का जो लेडीज़ में, वह गर्म पानी डिस्चार्ज होता है। कलर जो होता है प्योर सफ़ेद कलर का होता है। पेशेंट्स को ऐसा लगता है कि यह गर्म पानी डिस्चार्ज हो रहा है, पानी जैसा बहता है और पेशेंट्स को वेयरिंग डाउन सेंसेशन होता है, उसे ऐसा लगता है कि यूट्रस के जो अंग है बाहर निकल पड़ेंगे। वह पैर को दबा के बैठता है और चलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है पेशेंट्स को। तो उस कंडीशन में लेडीज़ को बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। किस पोटेंसी में दे, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। इस कंडीशन में पेशेंट्स को बोरेक्स मेडिसिन दे, बहुत ही अच्छे, बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। या इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है। दोस्तों नेक्स्ट लक्षण हमें देखने को मिला है नोज़ में। जब भी नोज़ पूरी तरह से रेड हो जाती है और यहाँ के साइड के जो हमारी नोज़ है वहाँ पे क्रैकपन आ जाता है और उसमें जब ईचिंग होती है, खुजान होती है, जलन होती है, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को हमें बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता है। यदि इस तरह की कंडीशन है तो पेशेंट्स को आप बोरेक्स मेडिसिन 30 पोटेंसी में दें, सुबह शाम सुबह शाम कंटिन्यू कम से कम 15 दिन तक देंगे तो बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दोस्तों इसमें हमें नेक्स्ट लक्षण देखने को मिलता है आइज़ में। आइज़ में क्या है, आंखें आ जाती है और आंखें की जो पलकें हैं वह छिल जाती है और आंखें में हमेशा दर्द बना रहता है बच्चों के, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। 30 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम को कंटिन्यू देंगे तो यह प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट लक्षण आता है इनफर्टिलिटी। इनफर्टिलिटी के केस में बोरेक्स मेडिसिन दे बहुत ही अच्छा काम करती है। सिर्फ एक कीनोट सिम्टम देखने को मिलता है, उसकी जो परत होती है छिल्ली वहाँ पे सूजन आ जाती है, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को बोरेक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। बहुत ही कम बुक में यहाँ लिखा हुआ है कि इनफर्टिलिटी बांझपन में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। यदि बेलमार्क की नोट सिम्टम मैच कर रहे हैं जो भी मैंने आपको बताए थे, पेशेंट्स को ऊपर से नीचे गिरने का डर हमेशा बना रहता है, वहाँ झूला बिल्कुल भी नहीं झूल सकते, गोदी में बच्चे बिल्कुल भी खेल नहीं सकते, ऐसा ऊपर के से नीचे यदि करेंगे तो पेशेंट चीख कर उठ जाता है। यह इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है। यदि यह की नोट सिम्टम किसी भी लेडीज़ में, बच्चों में देखने को मिल रहा है तो आप बोरेक्स मेडिसिन 30 पोटेंसी में दे सकते हैं, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यह जो मैंने आपको लक्षण बताए हैं बेलमार्क की नोट सिम्टम ही बताए हैं। इस कंडीशन में आप बोरेक्स मेडिसिन पेशेंट को दे, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। मर्कसॉल की मर्कसॉल से इसकी तुलना की जाती है, जिसे हम मर्क्यूरस के नाम से जानते हैं। दोस्तों मैं अब आपको जानकारी देता हूँ कि इस पोटेंसी में आपको यूज़ करना चाहिए। दोस्तों 30 पोटेंसी में और 200 पोटेंसी में इस मेडिसिन का सबसे ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया जाता है। 30 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह, 4 बूंद दोपहर में और 4 बूंद रात में आपको करना है। जी में खाना खाने के आधे घंटे पहले करना है या खाना खाने के आधे घंटे बाद करना है। जब आप मेडिसिन ले रहे हैं तो उस बात को ये ध्यान रखें, उस टाइम पर हमें कुछ भी खाने में और नाश्ते में कुछ भी नहीं लेना है।
200 पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ दिन में एक बार किया जाता है, 15 दिन तक यूज़ करना है। इसके बाद 15 दिन के बाद मेडिसिन बंद कर दें। आने वाले महीने में फिर 15 दिन मेडिसिन का रिपीटेशन आप कर सकते हैं। इस तरह से आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करनी है। एक्यूट समस्या है, एक्यूट मतलब कुछ समय के लिए यदि आपको प्रॉब्लम है तो सुबह शाम यूज़ कर ले 15 दिन तक। यदि क्रोनिक समस्या है, लॉन्ग टाइम यूज़ करना चाहते हैं तो दिन में एक बार यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। Borax 1M पोटेंसी में यूज़ करना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लें। यदि आप में से कंसल्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दी गई है, आप में से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन में मैं अपना नंबर दे देता हूँ, इसमें व्हाट्सअप भी आप में से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस बात का विशेष ध्यान रखें। 1M पोटेंसी में वीकली आप यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको यह जानकारी है, बेलमार्क की नोट सिम्टम पूरे मैच कर रहे हैं तो 1M पोटेंसी में आप वीकली यूज़ कर सकते हैं, 4 बूंद दिन में एक ही बार। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो दोस्तों एग्रावेशन विद एमेलोरेशन की मैं बात करूं तो पेशेंट जब रिलैक्स कंडीशन में बैठता है तो उसे एमेलोरेशन देखने को मिलता है। यदि एग्रावेशन की बात करें तो ऊपर से नीचे पेशेंट को जब भी झुकता है और पेशेंट्स गोदी में खेलता है, ऊपर से नीचे की ओर वेयरिंग डाउन सेंसेशन महसूस होता है तो उसमें एग्रावेशन पेशेंट्स में हमें देखने को मिलते हैं। दोस्तों यह होगा इसके एग्रावेशन विद एमेलोरेशन और मैंने आपको जो भी वेलमार्क की नोट सिम्टम बताए हैं इस कंडीशन में आप बोरेक्स मेडिसिन यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो आशा करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और यह वीडियो अपने फैमिली मेम्बर्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बस मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको कोई क्वेश्चन है, कोई सवाल आपके मन में चल रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में भी जाके मेरे से पूछ सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।